हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Home Garden Mandsaur में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं आपको गुलदावरी की कटिंग और उसको कैसे लगाया मैंने, उसकी केयर मैं कैसे करती हूँ, इसी के ऊपर बताने वाली हूँ। ये मैंने कटिंग से ही पौधे तैयार किए हुए हैं और मैंने बहुत सारे पौधे तैयार किए हैं एक पौधे से। तो आप छोटी छोटी कटिंग रेत में या मिट्टी में कहीं भी लगा सकते हैं और इस तरह से आप भी पौधे तैयार कर सकते हैं गुलदावरी के। और ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, आपको दिख ही रहे हैं। देखिए गुलदस्त, ये गुलदस्ते जैसा लग रहा है, मैंने कंटेनर में लगाया हुआ है और इसको मैंने नीचे से पत्तियाँ सब हटा दी थी तो ये बहुत अच्छे से ग्रो हुआ है। और ये देखिए एक छोटी छोटी कटिंग मैंने जहाँ मेरे को स्पेस मिली वहाँ मैं लगा दी थी, तो उसी से ये सारे पौधे तैयार हुए हैं। उनके फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से हो रही है और इसमें देखिए फूलों की साइज़ भी आप देख ही सकते हैं कितने अच्छी है और कलर भी देख सकते हैं। ये सब बनाना पील्स और ऑनियन पील्स का कमाल है कि उससे कलर बहुत अच्छा आता है पत्तियों का और फूलों का साइज़ भी बहुत अच्छा होता है। तो ये देखिए इस तरह से आप भी छोटी छोटी कटिंग से पौधे तैयार कर सकते हैं। और इनमें आपको बस हर पंद्रह दिन की गैप में आप छोड़ के और आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र और खाद डालनी रहती है। और ये जो नीचे आप देख रहे हैं ये मिट्टी के आसपास, अभी मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह की ये जो नई नई शूट्स निकलती हैं इनको हटाना है आपको। ये सकर्स होती है, इससे पौधे की ग्रोथ कम हो जाती है क्योंकि सारा न्यूट्रिशन ये ले लेती है। इससे आपके फूलों की साइज़ भी छोटी होगी और ग्रोथ भी कम होगी। इसलिए आपको इन सबको हटाते जाना है और अच्छे से गुड़ाई करके और खाद डालते जाएं। और आपको हर एक महीने में आप इसमें सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर भी डालें। जिस तरह से बनाना पील्स वगैरह का डालते हैं उसी तरह से आपको एक सप्ताह गला के और फिर इसमें डालना है छान करके। उससे आपके पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी, उसमें फ्लावर भी बहुत अच्छे आएंगे। तो आप देख ही सकते हैं इसमें मेरे पास तीन चार कलर की गुलदावरी है और सब कटिंग से ही तैयार की हुई है। तो देखिए एक तो येलो कलर है, पर्पल है और एक वाइट है। इन तीनों कलर से मैंने ये कटिंग लगाई हुई है मैंने। और ये है मेरा प्यारा सा मिफी, ये छत पर रोज़ आता है मेरे साथ मस्ती करने और ये फूलों को भी खाता है। और ये देखिए कलंचू, ये कलंचू भी मैंने कटिंग लगाई हुई है। तो ये मैंने, मेरे पास कलंचू के भी दो पौधे थे तो वो तो ख़त्म हो चुके हैं, उनकी कटिंग अच्छे से चल रही है। रेत में लगाई हुई कटिंग है आधी, तो आप मिट्टी में भी लगा सकते हैं पर रेत में लगाएंगे तो बहुत अच्छे से ग्रो होगी और बहुत आसानी से चलने वाली कटिंग है और विंटर सीजन में बहुत ही अच्छी लगती है। और ये जो देखिए इसको हवा आने के लिए इतनी स्पेस ज़रूर छोड़ना चाहिए ताकि नीचे नीचे की पत्तियां हटा दें और ये जो सूखी हुई पत्तियां हैं उन्हें भी आप हटाते जाएं, उससे आपके पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। और आप देख ही सकते हैं ये मैंने बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाया है इसमें मैंने ऑनियन पील्स भी डाला है। तो आप अलग अलग भी डाल सक, बना सकते हैं और साथ में डालकर भी बना सकते हैं। और इसे अच्छे से छान लें और छानने के बाद इसका जो ये वेस्ट मटेरियल है, इसे भी आप मिट्टी में डाल करके और उस मिट्टी को उपजाऊ बना सकते हैं। तो आपको कुछ भी फेंकना नहीं है, किचन वेस्ट का जितना भी मटेरियल निकलता है आप उसे मिट्टी में डाल करके और दबा दें तो आपकी खाद तैयार हो जाएगी और मिट्टी भी उर्वरक होगी। और ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया ये मटेरियल डाल के और आप ये मिट्टी कहीं भी आप चाहें तो इसको इसमें थोड़ी सी खाद मिला करके और पौधा लगा सकते हैं। तो ये देखिए एक एक बाल्टी के बराबर मैंने लिया है ये लिक्विड और छः बाल्टी पानी डाला है इसमें और इसको सब पौधों में डालना है आपको। तो ये देखिए इसका रिज़ल्ट।